हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr Tanvi Singh अपने चैनल ETERNAL EDUSENSE CLASSES पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज से हम भारतीय राजव्यवस्था के एनसीईआरटी के प्रश्नों को टॉपिक वाइज सीरीज के माध्यम से शुरू करेंगे। तो आज हम भारतीय राजव्यवस्था में भारत के संवैधानिक विकास से जितने भी प्रश्न बन सकते हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे, उनको यहीं पे पढ़ेंगे। ये सारे प्रश्न आप सभी के, चाहे जूनियर एडेड का एग्ज़ाम हो, चाहे Ro/ARO हो, चाहे UPPCS हो, चाहे GIC हो, उन सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। तो हमारे चैनल के साथ आप बने रहिए, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। तो आज हम भारतीय राजव्यवस्था में भारत का संवैधानिक विकास से जितने भी प्रश्न बन सकते हैं उनको देखेंगे और इन इस वीडियो के माध्यम से उन प्रश्नों को यहीं पर याद करने का प्रयास भी करेंगे। तो चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो भारत का संवैधानिक विकास का सबसे पहला प्रश्न है, रेगुलेटिंग एक्ट। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो कलकत्ता में 1774 ईस्वी में की गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीयों को भारत के प्रशासन में भारतीयों को भारत के प्रशासन में भाग लेने का अधिकार किस अधिनियम के द्वारा प्राप्त हुआ था? तो चार्टर एक्ट 1833 द्वारा। भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति किस अधिनियम द्वारा प्राप्त हुई थी? तो भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। केंद्रीय विधानमंडल सर्वप्रथम किस अधिनियम द्वारा द्विसदनीय बनाया गया? तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये एग्जाम में आ सकता है, तो इसको याद कर लीजिए। 1919 के भारत शासन अधिनियम द्वारा। अगला बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति मूलतः किस अधिनियम से प्रेरित है? तो ये भारत शासन अधिनियम 1935 से प्रेरित है।
देखिए, भारत का जो संवैधानिक विकास है उसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत और ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत तो जितने भी एक्ट हैं उनको हम यहाँ पे उसका सन देख लेते हैं और बाकी क्वेश्चंस को डिस्कस तो करेंगे ही। तो देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत क्या क्या आएगा? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन। और ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत क्या क्या आएगा? भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस अठारह सौ इकसठ, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ उन्नौ, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत शासन अधिनियम 1935। तो अगला प्रश्न हम देखते हैं यहीं पे, केंद्र में द्वैध शासन व्यवस्था किस अधिनियम द्वारा लागू की गई थी? ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको देख लीजिए, भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश भारत में किस अधिनियम में संघीय शासन का प्रावधान था? तो भारत शासन अधिनियम 1935 में। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय संघ स्थापित करने का प्रावधान किस अधिनियम में किया गया था? तो भारत शासन अधिनियम 1935। अब यहाँ पे देख लेते हैं, भारत के संविधान में भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के मध्य किया गया शक्तियों का विभाजन भारत सरकार अधिनियम 1935 पर आधारित है। इसको आप यहीं पे याद कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के मध्य किया गया शक्तियों का विभाजन भारत सरकार अधिनियम 1935 पर आधारित है। अगला प्रश्न है, एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किसके द्वारा दिया गया? तो इसका आंसर होगा क्रिप्स मिशन द्वारा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा का गठन किसके अंतर्गत किया गया था? तो भारतीय संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन 1946 ईस्वी के अंतर्गत किया गया था। ये भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए। अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन द्वारा प्रस्तुत योजना के अनुसार संविधान सभा में प्रांतों से प्रतिनिधियों का निर्वाचन किस अनुपात में किया गया था? 10 लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य। ठीक है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव किसके द्वारा किया गया था? तो इसका आंसर होगा विभिन्न प्रांतों के विधानसभाओं के द्वारा।
अब हम अंतरिम सरकार के सदस्यों को एक साथ देख लेते हैं। तो अंतरिम सरकार का सबसे पहले वर्ष याद कर लीजिए, वर्ष 1946। इसमें सदस्य कौन-कौन से थे और उनका धारित विभाग कौन-कौन सा था। तो जवाहरलाल नेहरू जो थे वो राष्ट्रमंडल संबंध तथा विदेशी मामले से संबंधित थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे वो गृह सूचना एवं प्रसारण, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि, जान मथाई जो थे वो उद्योग एवं नागरिक आपूर्ति, जगजीवन राम श्रम, सरदार बलदेव सिंह रक्षा, लियाकत अली खां वित्त, सी राजगोपालाचारी शिक्षा एवं कला। ठीक है, अब यहीं पे एक लाइन देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत शासन अधिनियम, भारत शासन अधिनियम 1919 की समीक्षा करने के लिए वर्ष 1927 में साइमन कमीशन का गठन किया गया था। ठीक है, अब अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण, ये सब समझने वाली चीज़ है ही नहीं, ये सब रटने वाली चीज़ है, तो इसको आप ऐसे ही रटिए। भारत की संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो ये एकदम अच्छे से याद कर लीजिए, 9 दिसंबर 1946 को। फिर है भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप यानी draft sir B N Rao द्वारा तैयार किया गया था। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको यहीं याद कर लीजिए कि भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप सर बी एन राव द्वारा तैयार किया गया था। अगला प्रश्न है, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। तो ये भी प्रश्न थोड़ा सा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, कोई सच्चिदानंद सिन्हा लगा देता है, तो आपको ऐसे ही याद करना पड़ेगा। स्थायी अध्यक्ष पूछेगा तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और अस्थायी अध्यक्ष पूछेगा तो सच्चिदानंद सिन्हा होंगे। अगला प्रश्न है, संविधान सभा में पंडित नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव कब प्रस्तुत किया गया था? तो इसका आंसर है 13 दिसंबर 1946 को। अगला प्रश्न है, नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव संविधान सभा में कब स्वीकृत हुआ? 22 जनवरी 1946 को। ठीक है, नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव संविधान सभा में कब स्वीकृत हुआ? 22 जनवरी 1947 को। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निर्माण काल में संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो पूछता है कुल कितने अधिवेशन हुए थे, तो कुल 12 अधिवेशन हुए थे। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? तो इसका आंसर है दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संवैधानिक सलाहकार थे सर बी एन राव।
अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा ने वर्तमान रूप में राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया? तो राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था 22 जुलाई 1947 को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर से याद कर लीजिए, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था। अगला बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष ने की थी, ठीक है? तो संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने। ये अस्थायी सदस्य अध्यक्ष थे। भारत का संविधान कब स्वीकार किया गया था? अब ये सब पॉइंट आपको एकदम अच्छे से याद होना चाहिए कि स्वीकार कब किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और भारतीय संविधान पूर्णतः कब लागू हुआ था? 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो अगर पूछे कि स्वीकार कब किया गया था तो आपको लगाना है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। और ये पूछे कि कब लागू हुआ था तो लगाना है 26 जनवरी 1950। अब हम यहाँ पे संविधान सभा के प्रश्नों को एक साथ देख लेते हैं, मतलब जितने भी पॉइंट हैं। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष तथा 11 दिसंबर 1986 को 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष चुना गया। संविधान सभा का प्रारंभ 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव से हुआ, जिसे 22 जनवरी 1947 को सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान अंगीकृत किया गया, जबकि 26 जनवरी 1950 को इसे पूर्णतः लागू किया गया। तो अब यहाँ पे याद करने वाली चीज़ है कि पूछ देगा कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी, तो आपको लगाना है 9 दिसंबर 1946। और पूछेगा कि इसमें कौन अध्यक्षता किया था, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा इसके अध्यक्ष थे। फिर 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष चुना गया, ठीक है। फिर संविधान निर्माण का प्रारंभ 13 दिसंबर 1986 को पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव से हुआ। फिर 22 जनवरी 1947 को सर्वसम्मति से इसको स्वीकार कर लिया गया और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान अंगीकृत किया गया, जबकि 26 जनवरी 1950 को इसे पूर्णतः लागू किया गया। तो ये जितने भी सन है उसमें जो भी अंतर है उसको आप समझने का पूरे अच्छे से प्रयास करिए।
इन अंतरों को दिमाग में बैठाइए, क्योंकि प्रश्न कैसे भी पूछा, पूछ सकता है तो आपको लगेगा कि मेरे हिसाब से ये सही है, तो नहीं, आपको इसके हिसाब से आपको याद करना पड़ेगा। अगर आप इनके अंतर को समझ के याद कर लेते हैं तो ये प्रश्न आपसे कभी भी गलत नहीं होंगे। अगला प्रश्न है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान किसके द्वारा अधिनियमित किया गया? तो इसका आंसर होगा संविधान सभा द्वारा। अगला है, जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में कब अपनाया गया था? 24 जनवरी 1950 को। फिर है, भारत सरकार द्वारा अशोक स्तंभ को राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अंगीकृत किया गया था 26 जनवरी 1950 को। तो ये सब आप ध्यान रखिए कि 24 जनवरी को किसको अपनाया गया था, 26 जनवरी को किसको अंगीकृत किया गया था, तो ये सब अंतर आपको याद होने चाहिए। बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। संविधान सभा की सलाहकार समिति के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। फिर है, संविधान सभा की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो झंडा समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब प्रमुख समितियाँ और उसके अध्यक्ष कौन-कौन थे यहीं पे याद कर लेते हैं। तो देखिए, संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। फिर है, मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति के अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। फिर है प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। फिर है राज्यों के लिए समिति के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। फिर है संचालन समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला पॉइंट है संविधान सभा के कार्यों से संबंधित समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो कार्यों से संबंधित जो समिति थे उसके अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर। जीवी मावलंकर। अब यहीं पे हम कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति के छह अन्य सदस्य N Gopal Swami Ayyangar, doctor K M Munshi, B M Mitra, बाद में बी एम मित्रा के स्थान पर एन माधवराव आए थे, अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, सैयद मोहम्मद सादुल्ला तथा डीपी खेतान। ठीक है, और डीपी खेतान के स्थान पर बाद में टी टी कृष्णामाचारी आए थे, ठीक है? फिर है, संविधान सभा ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन कब किया था? तो इसका आंसर होगा 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। फिर अगला प्रश्न है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन किस प्रेसिडेंसी से हुआ था? तो इनका निर्वाचन बम्बई प्रेसिडेंसी 1947 टू 50 पहले बंगाल प्रेसिडेंसी से हुआ था 1986 से सैंतालीस में। ठीक है, अब यहाँ पे एक पॉइंट देख लेते हैं। भारत का संविधान मूलतः दो भाषाओं, भारत का संविधान मूलतः दो भाषाओं हिंदी तथा अंग्रेजी में लिखा गया था और सभी सदस्यों ने इन दोनों प्रतियों पर हस्ताक्षर किए थे। तो हिंदी और अंग्रेजी दोनों में लिखा गया था और इसके जो सदस्य थे उन्होंने सभी प्रतियों पर हस्ताक्षर किए थे। ठीक है, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो इन सभी पॉइंट्स को देखिए। तो ये था भारत का संवैधानिक विकास। छोटा वीडियो है, लेकिन इसमें भारत के संवैधानिक विकास से संबंधित सारी जानकारी एक साथ दी गई है। इनको आप याद कर लेंगे तो भारत के संवैधानिक विकास से जितने भी प्रश्न बन सकते हैं वो आपके गलत नहीं होंगे और इसमें जो माइनर माइनर मिस्टेक हो जाती है लोगों से वो भी नहीं होगी। तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए, हम ऐसे ही टॉपिक वाइज वीडियोस लाते रहेंगे। आपकी आगामी जितने भी परीक्षा हैं उनकी दृष्टि से मेरे सारे वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो मिलते हैं अगले टॉपिक में अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।